भाई आपका रिक्षा कितनी बैटरी में है जी भाई EMI का रेट और इंट्रेस्ट कितना लगता है भाई कितना एवरेज दे रहा है एक बार चार्च करने पर तो गया हूँ एक और नई वीडियो लेकर जो की होने वाली है आज़ी Q&A तो गयाई जो भी आपने मुझे अच्छे-च्छे कॉमेंट किया है उसका में आज जवाब दिने वाला हूँ और गयाई अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को एक लाइक करें और एक प्यारा सा कॉमेंट करें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइज नंबर एक पर है शीवम भाई जो कि बोले हैं आप बहुत महनती हो हाँ भाई महनत तो करनी पड़ती है यार महनत नहीं करेंगे तो जो हमारा काम है वो कैसा चलेगा घर कैसा चलेगा इसलिए महनत तो करना पड़ता है तो गाइज सेकेंड नंबर पे ये भाई है जै जैराज जैराज भाई पूछते हैं कि भाई कितना एवरेज दे रहा है एक बार चार्च करने पर तो भाई आपको बता दूँ यार एक बार चार्च करने पर जो अगर नई बैटरी है तो 110-20 किलोमिटर का एवरेज दे देता है और इससे पहले मेरी जो पुरानी बैटरी थी वो मुझे 70-80 का ही माईलेज दे रहा था और क्यों लोडिंग का काम करता हूँ लोडिंग में बैटरी कुछ जादा ही ड्रेन होता है जल्दी और गाईज अभी मैंने बैटरी चेंज कर दी है तो अभी मुझे अच्छा खासा माईलेज मिल ला है अभी भी मुझे 100-110 किलोमिटर लोडिंग पे भी माईलेज मिल ला है तो गाईज आपने अगर मेरी वीडियो देखी नहीं है जिसमें मैंने वैटरी चेंज किया है तो गाईज डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूगा वहाँ जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं तो चलिए नमबर 3 पे आगे वड़ते हैं तो तीन पे भी सेम जैराज भाई का ही कोश्चन है उसकी कीमत क्या है? फाइनन्स किष्ट में कितने में पढ़ता है? तो भाई आपको बता दूं कीमत है 1.5 लाक रुपए और जो इसकी किष्ट है वो करीब 7.5 अजार उपए आता है और कुल मिला के आपको 2.5 प्लस का पढ़ जाता है तो चलिए गाईज चौथा नमबर देखते हैं चौथा नमबर पे राजेश महश्वरी भाई लिखते हैं तारजन का लोहा है इसलिए गल गया तो आँ भाई ऐसी कोई बात नहीं है यार क्योंकि मैं लोडिंग का काम करता हूँ और जो मैं P.O.P. लेके जाता हूँ वो भाई उसमें जंक बहुत जल्दी लगता है यार इसलिए गल गया और टारजन का लोहा है इसलिए नहीं गल गया तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं गाईस छटे नंबर पे पूछते हैं राजीब भाई EMI का रेट और इंट्रेस्ट कितना लगता है भाई आपको बता दूँ EMI का रेट इंट्रेस्ट जादा लगता है क्योंकि यार ये कोई कमपनी फाइनस नहीं करती है आप जहां से इह रिक्षा लेने जाओगे वहाँ पे वो खोदी फाइनस करते हैं इसलिए यार वो बहुत ज़ादा ही ब्याज लगाते हैं तो गाई चलिए आगे बढ़ते हैं सात्वा नंबर कोश्चन पिक अप करते हैं सात्वा नंबर पे भाई कमल भाई बोलते हैं दुनिया की सबसे बेकार गाड़ी नई भाई ऐसी कोई बात नहीं है यार दुनिया की सबसे बेकार गाड़ी नहीं है आजकर आप यही रिक्षा को देखोगे तो सबसे जादा काम में यही रिक्षा आ रहा है सबसे जादा काम इसी से हो रहा है इसमें आप कुछ भी ले जा सकते हैं चोटा से चोटा आइटम और बड़ा से बड़ा आइटम कुछ भी आप ले जा सकते हैं तो guys चलिए आगे बढ पर रहे हैं आपको 21 तोपो की सलाम ही तो भाई सोरी यार मुझसे गलती हो गई और ये भाई ने सही बोला है और मैं भी इसको मानूंगा मुझे ऐसा नहीं बोलना चीए था भाई सोरी यार तो चलिए next आगे बढ़ते हैं आगे भाई रिक्षा भाई बोलते हैं गाड़ी maintenance कर करवाएंगे मगर अभी थोड़ी पैसे की कमी है अभी अभी मैंने बैटरी डाला है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा आप जाके देख सकते हैं तो भाई पक्का यार गाड़ी इस बार maintenance जरूर करवाऊंगा तो च उत्राखंड से उत्राखंड के एक छोटे से गाउं से बिलोंग करता हूं तो भाई चलिए आगे बढ़ते हैं आगे जनरल नौलेज भाई बोलते हैं कि कितना पुराना है भाई भाई बता दूं आपको कि मुझे इस रिक्शा को लिए धाई साल से ज्यादा हो गया है तो बता दूं जो मेरा ई रिक्शा है वो चार बैटरी में है और चार बैटरी का जो कैपिसिटी मिलाके 48 वोल्ट होता है तो 48 वोल्ट उसमें करंट जाता है तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं राजेश जी पूछते हैं चलान नहीं कटता है ये सब भरने में हाँ भाई बिल चलना पड़ता है क्योंकि यार पेट के लिए यार कुछ भी करना पड़ता है वो तो आप जानते ही हैं तो चलिए next question पर बढ़ते हैं संतोष कुमर भाई पूछते हैं भाई कहां के रहने वाले हो तो भाई आपको बता दू हूँ मैं उतराखंड का एक छोटा सा गाउ है जनकईया जनकईया से तीन किलोमीटर और आगे एक बगोली अगा है वहां का मैं रहने वाला हूँ तो भाई आप लोग भी बता सकते हैं कि आप लोग कहां के रहने वाले हों कॉमेंट के माध्यम से तो चलिए अब आगे और बढ़ते हैं सुनील परधान जी फिर से बोलते तो भाई उतना पैसा था नहीं मेरे पास इसलिए मैं उसको डला नहीं पाया तो चलिए नेक्स्ट कोस्टन पर आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट कोस्टन पूछते हैं मुहमत जाकिर भाई पुराना वैटरी कितने का गया भाई तो भाई आपको बता दूँ पुराना गया और एक कुंटल आठ किलो हुआ था जो की आर 11,880 रुपे का गया तो चलिए नेक्स्ट कोस्टन पर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोस्टन पुछते हैं मायुक भाई भाई प्लीज आप ये न्यू ए रिक्षा का रिव्यू बनाए समराट एंड मन्जिल का भाई और प्लीज प्राइज भी बताना तो भाई ठीक है मैं जरूर एक दिन जाओंगा और एक अच्छा से वीडियो शूट करके मैं 36 गड़ से हूँ मैं आपका वीडियो पूरा देखता हूँ न्यू येर में मुझे भी रिक्षा लेना वाला हूँ कौन सा ये रिक्षा ठीक रहेगा बताएं तो भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो आप मेरा वीडियो देखते हैं तो भाई मैं आपको बता जरूर बताएं और अगर सिंगम चलता है तो सिंगम जरूर ले क्योंकि यार सिंगम बहुत अच्छा है और उसकी बिल्ड क्वाल्टी भी बहुत बैस्ट है और उसके बाद अगर सिटी लाइफ मिलता है तो आप सिटी लाइफ भी ले सकते हैं मैं भी लेने के लिए गया थ नहीं और City Life भी नहीं था इसलिए मैं Tarzan लिया क्योंकि उस समय Tarzan भी बहुत अच्छा चल ला था आपके दिमाग में कोश्टन चल ला होगा कि मैं मेरे पास कौन सा फोन है मैं कौन से फोन से वीडियो बनाता हूं और कौन से सॉप्ट्वेर से एडिट करता हूं तो गाइज अगर आपको जानना है तो आप मुझे कॉमेंड में जरूर बताना तो गाइज बता दू यार जो फोन है वो मेरा है Poco F5 5G फोन है जो कि मैंने अभी पिछले साली लिया था तो गाइज फोन अच्छा है तो गाइज नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब करें वीडियो को एक लाइक करें और एक प्यारा सा कॉमेंट करें तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए जहिन वंदे मातरम